हे नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। सो Samsung ने रिसेंटली अपनी flip series, fold series launch कर दिया है। अब बारी है एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ का। So S twenty four series के बहुत सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूँ आप लोगों को। बहुत सारे जेन्युइन लीक्स निकल के सामने आ गया है। ऑलरेडी पता चल चुका है कि Samsung S twenty four series में क्या क्या चेंजेस होने वाले, क्या क्या स्पेसिफिकेशंस होने वाले, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। सो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। एंड गाइस, चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके आपके भाई को सपोर्ट कीजिएगा। Okay, so without further delay चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, शुरुआत करते हैं एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ के डिज़ाइन से। ओके, डिज़ाइन में कुछ खासा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिल रहा है। जो लीक्स निकल के सामने आए उसके मुताबिक जो एस ट्वेंटी थ्री का डिज़ाइन है वही डिज़ाइन हमें एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ में देखने को मिलेगा। हल्का सा कैमरा बड़ा छोटा कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ खासा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलेगा डिज़ाइन में। लेकिन एक बड़ा चेंजेस देखने को मिलेगा, वो है फ्रेम में। जो एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ का जो फ्रेम होगा ना गाइस, वो टाइटेनियम से बनाया जाएगा, तो फ़ोन और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा और और ज़्यादा प्रीमियम लगेगा। टाइटेनियम का देखने को मिलेगा फ्रेम, तो उससे हो सकता है फ़ोन थोड़ा सा हैवी हो जाए compare to S twenty three series. लेकिन हाँ, फ़ोन और ज़्यादा प्रीमियम लगेगा। प्रीमियम के साथ साथ बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छा हो जाएगा फ़ोन का। ओके, डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो एस ट्वेंटी थ्री सीरीज़ से उसका जो बेजल्स है और ज़्यादा थीन होने वाला है एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ में। तो धीरे धीरे हम लोग मूव कर रहे हैं बेजल लेस डिस्प्ले की ओर। तो एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ का जो बेजल्स है डिस्प्ले का वो और ज़्यादा थीन देखने को मिलेगा एस ट्वेंटी थ्री सीरीज़ से, ये कंफर्म हो गया है। ओके, डिस्प्ले टेक्नोलॉजी है ना वही एल टी पी ओ हमें देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक कंफर्म लीक्स निकल के सामने आया है, वो है बैटरी से related. S twenty four series के जितने भी फोन्स होंगे सारे फोन्स में बैटरी है ना ज़्यादा एम एच का रहेगा compare to S twenty three. Okay, इसके अलावा चिपसेट की बात करें तो इसमें थोड़ा सा दुखद वाली बात सामने आ रहा है गाइस, वो है कि एशिया और यूरोप में हमें Samsung का एक्सोनस चिप देखने को मिलेगा, एक्सोनस ट्वेंटी फोर हंड्रेड। इसके अलावा यू एस में हमें देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री। तो यूरोप और गाइस एशिया वाले लोगों के साथ पता नहीं Samsung क्यों अन्याय करता है। तो ये जो लीक निकल के सामने आया है इसके मुताबिक ये कि एशिया और यूरोप में हमें जो एस ट्वेंटी फोर सीरीज देखने को मिलेगा वो एक्सोनस चिपसेट के साथ देखने को मिलेगा, यू एस में स्नैपड्रैगन के साथ देखने को मिलेगा। और बताया जा रहा है कि रिसेंटली एक टेस्ट भी हुआ है स्नैपड्रैगन जेन थ्री का और एक्सोनस ट्वेंटी फोर हंड्रेड का, और उसमें स्नैपड्रैगन ने बहुत मतलब मार्जिन से मात दिया है Samsung के एक्सोनस ट्वेंटी फोर हंड्रेड series को। ओके, सो पता नहीं Samsung वाले क्यों अन्याय करते यूरोप और एशिया के साथ। मेरे ख्याल से सभी में स्नैपड्रैगन ही देना चाहिए। Let's see, leaks के मुताबिक ये होने वाला है कि यूरोप और एशिया में एक्सोनस देंगे, यू एस में स्नैपड्रैगन जेन थ्री देंगे। ओके, इसके अलावा कैमरे में बताया जा रहा है कि कोई खासा अपडेट नहीं होगा, वही हमें अपडेट वही कैमरा देखने को मिलेगा जो हमें एस ट्वेंटी थ्री सीरीज़ में देखने को मिलेगा। हाँ, छोटा मोटा अपडेट करेंगे, लेकिन बड़ा कोई सेंसर वगैरह अपडेट नहीं कर रहे एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ में। ओके, इसके अलावा रिलीज डेट की बात करें टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर के जनवरी या फरवरी में लॉन्च करेंगे। Okay, S twenty four series का। सो गाइस, ये लीक्स निकल के सामने आए हैं एस ट्वेंटी फोर सीरीज़ का। एक दो महीने में सारे लीक्स को इकट्ठा करके मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया guys. So S twenty four S twenty four series के लीक्स अपडेट से जुड़े रहना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो। मैं Samsung से रिलेटेड हर न्यूज़ को कवर करता हूँ। Okay, thank you very much for watching and guys please एक लाइक दे के आपके भाई को सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी करके रखना। Okay, thank you very much for watching, have a great day.